दोस्तों, अगर आपकी कोई पॉलिसी चल रही है तो कैसे आप उसका स्टेटमेंट निकाल सकते हैं, कब आपने कितना कितना रुपए पेड किया है। तो यहाँ पे आपको ये निकालने के लिए गूगल में आपको सर्च करना होगा LIC customer. इतना आप सर्च करेंगे, पहले नंबर पे वेबसाइट आएगी, उसको ओपन कर लेना है और उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको रजिस्टर यूजर पर क्लिक करना है। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने इसमें रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो इसमें पहले आप रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। इसका वीडियो मैंने विद एक्सप्लेन एकदम बनाया हुआ है, उसकी लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो पहले आप रजिस्ट्रेशन कर लें, उसके बाद इसमें जो है आप आगे की प्रोसेस करें। तो मैं बैक चला जाता हूँ, मैंने पहले से रजिस्टर किया हुआ है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा, ओके। उसके बाद यहाँ पर ये New पेज में ओपन हो जाता है। यहाँ पर आपको रजिस्टर पोर्टल यूजर पर क्लिक करना है। तो वहाँ पर मैंने आपको पासवर्ड बनाना बताया था, यूजर नेम बनाना बताया था, वो आपको यहाँ पर डालना है और डेट ऑफ बर्थ डालनी है। ये सब डालने के बाद आपको साइन इन कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको प्रोसीड करना है। आप देखेंगे आपके नाम पर जो जो पॉलिसी चल रही होंगी वो सेल्फ पॉलिसी में आ जाएगा, बाकी के चाइल्ड पॉलिसी होगी तो उसमें आ जाएगा बच्चे की, और यहाँ पर सभी पॉलिसी दिखाई देंगी। तो यहाँ पर आप क्या करना है, आपको स्टेटमेंट निकालने के लिए बेसिक सर्विस पर जाना है और उसके बाद यहाँ पे आप अपनी पेमेंट की रिसिप्ट है, पॉलिसी रूल, ये सब देख सकते हैं। उसके बाद पॉलिसी प्रीमियम पेड स्टेटमेंट वाला ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करना है। आपकी यहाँ पर पॉलिसी आ जाएंगी, जो जो पॉलिसी होंगी मेरे पास एक ही है। तो उसके बाद आपको उसके बाद आपको यहाँ पर ईयर सेलेक्ट करनी है कि किस साल का आपको निकालना है। तो 2019 और 20 का ये है। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं, इसमें जो गड़बड़ी है वो यहाँ पे एक बार में पूरा स्टेटमेंट नहीं निकलता है। तो ये LIC वालों की ये गलती है कि इसमें पूरा स्टेटमेंट डालना चाहिए। यहाँ पे एक एक साल करके डालता है, जैसे 19-20 है, 21-22 है, ऐसे डालता है। तो देखिए मैंने ईयर सेलेक्ट किया और यहाँ पर हम जो है जनरेट स्टेटमेंट पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर ये पीडीएफ के रूप में डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ पे आप जो है देख सकते हैं, यहाँ पे जो है दो बार की यानी कि हमारे जो है यहाँ पे आ चुकी है। यहाँ पे आप जो है एक एक साल करके सेलेक्ट करके देख सकते हैं। और बाकी क्या हो सकता है जल्दी इसमें ऐसा आ जाए कि पूरा एक बार में आप सिलेक्ट कर पाएं, क्योंकि जो डेटा जितना भी है LIC का वो अपलोड हो रहा है वेबसाइट पर, तो जल्दी से वो भी ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा। दोस्तों अगर आपका कोई सवाल है, सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में बताइए। धन्यवाद।